राशि चक्र के अनुसार व्यवसाय के नाम के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। राशि चक्र के संकेत। भाग्यशाली वर्णमाला। जब आप अपना खुद का व्यवसाय शुरू करते हैं तो आप अपने सपनों को हकीकत में बदल सकते हैं। आप वो कर सकते हैं जिससे आपको खुशी मिलती है, हर दिन नई चीजें आजमा सकते हैं, रोमांचक साहसिक कार्य कर सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं जो आप स्वयं कमाते हैं। प्रत्येक राशि में एक विशेष अक्षर या शब्द होता है जो अच्छी भावनाएँ ला सकता है और आपके जीवन को बेहतर बना सकता है। जब आप कोई नया व्यवसाय शुरू करते हैं तो भाग्य का आपके साथ होना अच्छी बात है। इसलिए ये जानना उपयोगी है कि आपकी राशि के लिए कौन से अक्षर भाग्यशाली हैं। इस तरह चीजें आपके लिए अच्छी हो सकती हैं। ये सुनिश्चित करने के लिए कि आपका व्यवसाय अच्छा और सफल हो, आपको कुछ महत्वपूर्ण बातों के बारे में सोचना चाहिए। इस वीडियो में हमने राशि चक्र के अनुसार व्यवसाय के नाम के लिए भाग्यशाली वर्णमाला साझा की है। अपनी राशि के लिए शुभ अक्षर चुनना क्यों महत्वपूर्ण है? अपनी इच्छानुसार जीवन जीने से व्यक्तिगत स्वतंत्रता और अपने सपनों को पूरा करने की क्षमता जैसे लाभ मिलते हैं। सकारात्मक विचार और ठोस योजनाएँ होना जरूरी है। यहाँ प्रत्येक राशि के लिए भाग्यशाली अक्षर दिए गए हैं। सफलता के लिए निरंतरता, लोगों की जरूरतों पर ध्यान केंद्रित करना और अच्छे विकल्प चुनना आवश्यक है। प्रत्येक राशि में भाग्यशाली अक्षर होते हैं जो भाग्य और जीवन पर बेहतर दृष्टिकोण ला सकते हैं। कुछ नया शुरू करते समय भाग्य मददगार होता है। आपकी राशि के आधार पर आपका भाग्यशाली अक्षर जानना उपयोगी हो सकता है। सफल जीवन जीने के लिए कुछ बातों पर विचार करें। आपकी राशि के आधार पर आपके भाग्यशाली अक्षर का उल्लेख यहाँ किया गया है। आगे वीडियो देखें और जानें। यहाँ प्रत्येक राशि के लिए कुछ भाग्यशाली अक्षर दिए गए हैं। एक, मेष राशि वालों के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। आपके जीवंत और उत्साही स्वभाव को देखते हुए यदि आप मेष राशि के हैं तो जो अक्षर आपके लिए सौभाग्य ला सकते हैं वे हैं एम और बी और च। ये अक्षर आपके जीवन में सकारात्मक ऊर्जा लाते प्रतीत होते हैं और उन लोगों के लिए सफलता की संभावना भी बढ़ा सकते हैं जो आपकी राशि से मेल खाते हैं। साथ ही यदि आप अपने व्यवसाय या नई परियोजनाओं का नामकरण करने के बारे में सोच रहे हैं तो इन अक्षरों से शुरू होने वाले नाम चुनना एक स्मार्ट कदम हो सकता है। इसलिए यदि आप दवा, वित्त, सिलाई या यहाँ तक कि स्टील और रसायन जैसी चीजों में रुचि रखते हैं तो ये वीडियो आपके रास्ते में थोड़ी अतिरिक्त सकारात्मकता और सफलता छिड़क सकते हैं।
दो, वृषभ राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। वृषभ राशि के तहत पैदा हुए व्यक्तियों के लिए भाग्यशाली अक्षर पी और जी हैं। ये अक्षर विशेष महत्व रखते हैं क्योंकि वे वृषभ राशि के लोगों के लिए रचनात्मकता और नवीनता को प्रोत्साहित करते हैं। यदि आप अपनी नौकरी या व्यवसाय के लिए किसी नाम पर विचार कर रहे हैं तो इन अक्षरों को शामिल करना अत्यधिक फायदेमंद हो सकता है। बैंकिंग, खेती, बीमा, डेयरी फ़ार्मिंग, सिलाई, संगीत और पेंटिंग जैसे उद्योग इन अक्षरों के साथ अच्छी तरह से मेल खाते हैं और आपको महत्वपूर्ण लाभ पहुँचा सकते हैं। तीन, मिथुन राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। प्रत्येक राशि के लिए भाग्यशाली अक्षरों में आर और के से शुरू होने वाले नाम विशेष रूप से अनुकूल होते हैं। ये पत्र न केवल सकारात्मक परिणाम लाते हैं, बल्कि संभावित नुकसान से सुरक्षा भी प्रदान करते हैं। मिथुन राशि वालों के लिए इन अक्षरों को अपने नाम में शामिल करने से इंजीनियरिंग, शिक्षा, पत्रकारिता, लेखांकन, फोटोग्राफी और अनुसंधान जैसे क्षेत्रों में सफलता मिल सकती है। चार, कर्क राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। कर्क राशि वाले लोगों के लिए व्यवसाय नाम चयन के लिए भाग्यशाली वर्णमाला एन और डी और एच अक्षरों से जुड़ी है। ये अक्षर एक मार्गदर्शक शक्ति के रूप में कार्य करते हैं, जो आपको आपके लक्ष्यों की ओर ले जाते हैं। इन अक्षरों को अपने करियर विकल्पों में शामिल करके आप फर्निशिंग, वाणिज्य, कमोडिटी निर्यात, स्वास्थ्य और शिक्षा जैसे उद्योगों में लाभ का अनुभव कर सकते हैं। ये पात्र आपकी सफलता की राह में सकारात्मक भूमिका निभा सकते हैं। पाँच, सिंह राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। प्रत्येक राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला की खोज करते समय सिंह राशि के तहत पैदा हुए व्यक्तियों को वाई और एल और ए के साथ समृद्धि मिल सकती है। ये अक्षर संभावित धन और सफलता लाते हैं, विशेष रूप से आभूषण, दंत चिकित्सा, कानून फर्म और हेयर सैलून जैसे क्षेत्रों में। अपने व्यवसाय का नामकरण करते समय इन अक्षरों पर विचार करने से सिंह राशि वालों के लिए कुछ असाधारण परिणाम हो सकते हैं। छह, कन्या राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। कन्या राशि के लोगों के लिए उनकी राशि के अनुसार व्यवसाय का नाम चुनने के लिए पी या जी अक्षर को भाग्यशाली वर्णमाला माना जा सकता है। ये पत्र रचनात्मक अभिव्यक्ति को प्रोत्साहित करते हैं और अवसर के द्वार खोलते हैं। इन पत्रों के साथ कन्या लेखांकन फर्म और फार्मास्यूटिकल कंपनियों जैसे व्यवसाय स्थापित कर सकती है या खानपान, बेकिंग, रेस्तरां, भोजन संबंधी और होटल उद्योगों में उद्यम कर सकती है। इन अक्षरों को शामिल करने से कन्या राशि के प्रयास सफल और संतुष्टिदायक हो सकते हैं।
सात, तुला राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। भाग्यशाली वर्णमाला के मार्गदर्शन का पालन करने से तुला राशि वालों को ग्राहकों और भागीदारों के साथ मजबूत संबंध बनाने में मदद मिल सकती है, जो उनके लिए बहुत सौभाग्य लाएगा। तुला राशि के लिए भाग्यशाली अक्षर एस और एस एच और पो और के और जी हैं, जिनमें से प्रत्येक के साथ अलग अलग ध्वनियाँ जुड़ी हुई हैं। ये पत्र अक्सर व्यावसायिक सफलता की ओर ले जाते हैं, विशेषकर कला, अस्पताल और परिवहन जैसे उद्योगों में। इन अक्षरों के शामिल होने से तुला राशि वालों की संभावनाएँ और उपलब्धियाँ बढ़ सकती हैं। आठ, वृश्चिक राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। वृश्चिक को ध्यान केंद्रित रहने और अपनी रचनात्मकता को उजागर करने के लिए बस थोड़े से भाग्य की आवश्यकता है। एन और डी अक्षर उनके पक्ष में प्रतीत होते हैं। वे चिकित्सा, स्वास्थ्य देखभाल, हेयर सैलून, चीजें बेचने और खरीदने, निर्माण और बीमा जैसे क्षेत्रों में वास्तव में अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। इसलिए किसी भी राशि के लिए ऐसा नाम चुनना जिसमें ये अक्षर शामिल हों, एक स्मार्ट कदम होगा। नौ, धनु राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। यदि आप धनु राशि के हैं तो अपने व्यवसाय का नाम अपने भाग्यशाली अक्षर से रखना आपको बहुत सफलता दिला सकता है। ए और एम और वाई अक्षर वास्तव में आपके लिए भाग्यशाली हैं। आप ट्रेडिंग, बैंकिंग, विज्ञापन, किताबें बनाना और मार्केटिंग जैसी कई अलग अलग नौकरियों में भी महान हैं। इसलिए अपने व्यवसाय के नाम में उन भाग्यशाली अक्षरों का उपयोग करने से आपको वास्तव में अच्छा प्रदर्शन करने में मदद मिल सकती है। दस, मकर राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। मकर राशि वालों में अच्छा करने का वास्तविक दृढ़ संकल्प होता है और इसे हासिल करने के लिए नया व्यवसाय शुरू करने से बेहतर तरीका क्या हो सकता है। यदि आपके कार्यस्थल का नाम बी और जे या के जैसे अक्षरों से शुरू होता है तो आपको अधिक सीखने और अधिक पैसा कमाने की संभावना है। स्कूलों में काम करना, कानून में काम करना, लेखन, परामर्श सेवाएँ और संविदात्मक पद जैसी नौकरियाँ करियर के कुछ उदाहरण हैं जो वास्तव में आपके व्यक्तित्व के अनुकूल हैं। ग्यारह, कुंभ राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। कुंभ राशि के लोग वास्तव में दयालु होते हैं और वे अपनी कल्पना पर कोई सख्त सीमा तय करने में विश्वास नहीं रखते हैं। वे व्यापार, बिक्री, विपणन, जनसंपर्क और मीडिया निर्माण जैसे क्षेत्रों में बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं क्योंकि वे पैसे के मामले में अच्छे हैं। कुंभ राशि के पुरुषों और महिलाओं को और भी अधिक सौभाग्य को आकर्षित करने के लिए अपने व्यावसायिक नामों के लिए भाग्यशाली अक्षरों जी और एस और श और आर का उपयोग करने पर विचार करना चाहिए।
बारह, मीन राशि के लिए भाग्यशाली वर्णमाला। मीन राशि का प्रतिनिधित्व करने वाली जुड़वां मछलियाँ विभिन्न प्रकार के रास्तों का निर्बाध रूप से पता लगाने और अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने में सक्षम हैं। मीन राशि वालों के लिए एन और एच और वाई और च और डी भाग्यशाली अक्षर हैं और उन्हें अपने करियर में आगे बढ़ने में मदद करते हैं। चिकित्सा, जल प्रौद्योगिकी, शिक्षा, अध्यात्म, मीडिया और परामर्श सेवाओं जैसे उद्योगों में ये अक्षर बहुत भाग्यशाली होते हैं। इन अक्षरों को ध्यान में रखने से मीन राशि के लोगों को अपने उद्यम में सफलता और वृद्धि प्राप्त करने में मदद मिल सकती है।